हाँ तो दोस्तों पचानवे परसेंट हारे हुए मुकाबले को इस तरह से जीत गई टीम इंडिया। स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि भारत और इंग्लैंड के बीच टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का एक और हाई वोल्टेज रोमांचक मुकाबला खेला गया। इस मुकाबले में टीम इंडिया ने शानदार प्रदर्शन करते हुए ऐतिहासिक जीत हासिल कर ली। इस मैच की पूरी हाईलाइट आज की इस वीडियो में पूरी तरह से विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप भी टीम इंडिया को सपोर्ट करते हो, चाहते हो कि इस बार का T twenty world cup team India जीते, तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें। दोस्तों आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट मात्र एक हज़ार लाइक का है, तो दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों भारत और इंग्लैंड के बीच टी ट्वेंटी विश्व कप का वार्म अप मुकाबला खेला गया। इस मैच में भारत और इंग्लैंड दोनों ही टीमों के बीच हमें कांटे की टक्कर देखने को मिली। मैच की शुरुआत हुई जहां भारतीय टीम ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और इंग्लैंड की टीम को पहले बल्लेबाजी करने का न्योता दिया। अब दोस्तों इंग्लैंड की तरफ से सलामी बल्लेबाज के रूप में जेसन रॉय और जॉस बटलर बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरे, जहां दोस्तों जॉस बटलर ने पहली ही ओवर में भुवनेश्वर कुमार को एक बेहतरीन चौका लगाया, तो वहीं पर तीसरे ओवर में जेसन रॉय ने एक ही ओवर में दो चौके लगाए और इस ओवर में इंग्लैंड की टीम ने तेरह रन बटोर लिए। इंग्लैंड की टीम को एक अच्छी शुरुआत मिल चुकी थी। वहीं दोस्तों चौथे ओवर में जॉस बटलर ने मोहम्मद शमी को दो चौके लगाए, लेकिन अब इसी ओवर में मोहम्मद शमी ने बटलर को क्लीन बोल्ड करके पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। वहीं दोस्तों नए बल्लेबाज डेविड मिलान ने भी चौकों के साथ अपना खाता खोला, परंतु दोस्तों इसके बाद छठे ओवर में मोहम्मद शमी ने एक बार फिर से अपनी बेहतरीन गेंदबाजी का जलवा बिखेरा और जेसन रॉय को सत्रह रन पर आउट करके पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। इसी के साथ पावर प्ले के छह ओवर में इंग्लैंड की टीम ने दो विकेट के नुकसान पर इक्यावन रन बना लिए थे। इसके बाद सातवें ओवर में डेविड मलान ने रविचंद्रन अश्विन को एक बेहतरीन चौका लगाया और इस ओवर में इंग्लैंड की टीम ने आठ रन बटोर लिए। वहीं इसके बाद आठवें ओवर में जॉनी बेयरस्टो के बल्ले से दो बेहतरीन बाउंड्रियां देखने को मिली। इसके बाद अश्विन ने एक सफल ओवर निकाला और दस ओवर में राहुल चरण राहुल चहर ने अपनी बेहतरीन गेंदबाजी का जलवा बिखेरा और डेविड मलान को दसवें ओवर में क्लीन बोल्ड करके पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। इसके साथ दस ओवर में इंग्लैंड की टीम ने तीन विकेट के नुकसान पर उनासी रन बना लिए थे। अब ग्यारहवें ओवर में अश्विन ने एक बार फिर से किफायती ओवर निकाला, लेकिन अब बारहवें ओवर में लियाम लिविंगस्टन ने अपनी आक्रामक बल्लेबाजी का नजारा दिखाया और दो बेहतरीन बाउंड्रियां लगाई। इसी के साथ दोस्तों जॉनी बेयरस्टो और लिविंगस्टन के बीच एक बेहतरीन साझेदारी बन चुकी थी। चौदहवीं ओवर में लिविंगस्टन ने राहुल चहर को एक छक्का और दो चौके लगाकर एक बड़ा ओवर निकाला, लेकिन अब एक बार फिर से भारतीय टीम को वापसी कराने के लिए मोहम्मद शमी ने गेंद थामी, जहां दोस्तों पांच पंद्रहवीं ओवर में मोहम्मद शमी ने लिविंगस्टन को तीस रन पर क्लीन बोल्ड कर दिया और पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। इसी के साथ पंद्रह ओवर में इंग्लैंड की टीम ने चार विकेट गंवाकर एक सौ तीस रन बना लिए थे। अब दोस्तों मैदान पर जॉनी बेयरस्टो का साथ देने के लिए मोइन अली आ गए थे, जहां दोस्तों सत्रहवीं ओवर में मोइन अली ने एक शानदार चौका लगाया। इस ओवर में भुवनेश्वर कुमार ने बारह रन लुटा दिए। इसके बाद अठारहवीं ओवर में मोइन अली ने मोहम्मद शमी को एक के बाद एक दो बेहतरीन चौके लगाए। इस ओवर में इंग्लैंड की टीम ने बारह रन बटोर लिए, लेकिन उन्नीसवें ओवर में जसप्रीत बुमराह ने बेरस्टो को उनपचास रन के स्कोर पर आउट करके पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। लेकिन बीसवें ओवर में मोइन अली ने भुवनेश्वर कुमार की जमकर पिटाई कर दी, जहां मोइन अली ने भुवनेश्वर कुमार को एक चौका और दो लगातार दो छक्के लगाए। इस ओवर में भुवनेश्वर कुमार ने इक्कीस रन लुटा दिए। इसके साथ बीस ओवर में इंग्लैंड की टीम ने पांच विकेट के नुकसान पर एक सौ अट्ठासी रन बना लिए थे और भारतीय टीम के सामने सबसे बड़ा एक सौ उन्नवे रनों का लक्ष्य था। वहीं दोस्तों भारत की तरफ से ओपनर बल्लेबाज के रूप में के एल राहुल और ईशान किशन बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरे, जहां दोस्तों के एल राहुल ने पहले ही ओवर में चौका लगाकर बेहतरीन शुरुआत की। वहीं पर इसके बाद दूसरे ओवर में ईशान किशन के बल्ले से भी एक शानदार चौका देखने को मिला। अब चौथे ओवर में के एल राहुल ने अपनी तूफानी बल्लेबाजी का नजारा दिखाया और एक ही ओवर में तीन चौके और एक छक्का लगाकर अट्ठारह रन बटोर लिए। इसके साथ टीम इंडिया को एक अच्छी शुरुआत मिल चुकी थी। अब पांचवें ओवर में ईशान किशन के बल्ले से दो चौके और एक गगनचुंबी छक्का देखने को मिला। इस ओवर में भी टीम इंडिया ने सोलह रन बटोर लिए। वहीं छठे ओवर में के एल राहुल ने एक तूफानी छक्का लगाया और गेंद को ग्राउंड से बाहर पहुंचा दिया। इसके साथ पावर प्ले के छह ओवर में टीम इंडिया ने बिना कोई विकेट गंवाए उनसठ रन बना लिए थे। वहीं सातवें ओवर में के एल राहुल ने एक बार फिर से तूफान देखने को मिला, जहां दोस्तों के एल राहुल ने एक चौका और एक छक्का लगाया। इसी के साथ के एल राहुल अपने अर्धशतक के करीब पहुंच गए थे। टीम इंडिया के दोनों ही ओपनर बल्लेबाजों के बीच एक बड़ी साझेदारी पनप चुकी थी। तो वहीं पर नौवें ओवर में के एल राहुल ने चौका लगाकर अपना अर्धशतक पूरा कर लिया, लेकिन अगली ही गेंद पर के एल राहुल इक्यावन रन बनाकर अपना विकेट गंवा बैठे। अब मैदान पर ईशान किशन का साथ देने के लिए कप्तान विराट कोहली आ चुके थे। इसी के साथ दस ओवर में टीम इंडिया ने एक विकेट के नुकसान पर बयानवे रन बना लिए थे। अब भारतीय टीम को जीत के लिए आखिर के साठ गेंदों में सतानवे रनों की जरूरत थी। वहीं दोस्तों अब ग्यारहवें ओवर में लिविंगस्टन ने ग्यारह रनों का किफायती ओवर निकाला, लेकिन अब ईशान किशन ने आक्रामक बल्लेबाजी का रवैया अपनाया, जहां ग्यारहवें ओवर में ईशान किशन ने दो गगनचुंबी छक्के लगाए और अपना अर्धशतक भी पूरा कर लिया। अब इसी ओवर में ईशान किशन ने दो लगातार चौके भी लगाए। इसी के साथ इस ओवर में टीम इंडिया ने चौबीस रन बटोर लिए थे, लेकिन तेरहवें ओवर में विराट कोहली ग्यारह रन बनाकर अपना विकेट गंवा बैठे। विकेट के साथ ही इस ओवर में लिविंगस्टन ने मात्र तीन रन खर्च कर दिए और एक सफल ओवर निकाला। वहीं नए बल्लेबाज ऋषभ पंत ने चौदहवें ओवर में एक के बाद एक दो बेहतरीन छक्के लगाए। इसी के साथ पंद्रह ओवर में भारतीय टीम ने दो विकेट के नुकसान पर एक सौ अड़तालीस रन बना लिए थे। अब टीम इंडिया को जीत के लिए आखिरी के तीस गेंदों में इकतालीस रनों की जरूरत थी। मैदान पर अब भी ईशान किशन और ऋषभ पंत मौजूद थे। वहीं दोस्तों सोलहवें ओवर में ईशान किशन रिटायर्ड हर्ट होकर सत्तर रन बनाकर नाबाद पवेलियन लौट गए। अब दोस्तों ऋषभ पंत का साथ देने के लिए मैदान पर सूर्य कुमार यादव आ चुके थे। अब टीम इंडिया को आखिरी के चौबीस गेंदों में जीत के लिए पैंतीस रनों की जरूरत थी। अब सत्रहवीं ओवर में ऋषभ पंत ने करारी चौका लगाया। इसी के साथ टीम इंडिया ने इस ओवर में नौ रन बटोर लिए। अब अठारहवें ओवर में सूर्य कुमार यादव के बल्ले से भी शानदार चौका देखने को मिला, लेकिन अगली ही गेंद पर सूर्य कुमार यादव आउट हो गए। अब ऋषभ पंत का साथ देने के लिए मैदान पर हार्दिक पांड्या आ चुके थे। अब भारतीय टीम को जीत के लिए आखिरी के बारह गेंदों में बीस रनों की जरूरत थी।
अब दोस्तों उन्नीसवें ओवर की पहली ही गेंद पर हार्दिक पांड्या ने एक शानदार चौका लगाया, लेकिन अगली दो गेंदों पर लगातार हार्दिक पांड्या बीट हो गए। परंतु अभी इस ओवर की चौथी गेंद पर क्रिस जॉर्डन ने नो बॉल के रूप में गेंद फेंकी, जहां टीम इंडिया को लेग बाय के रूप में चौके के रूप में पांच रन मिले। वहीं दोस्तों अब फ्री हिट पर हार्दिक पांड्या ने शानदार चौका लगाया और इसी के साथ भारतीय टीम ने अब इस मैच में पूरी तरह से वापसी कर ली थी। अब छठी गेंद पर क्रिस जॉर्डन ने एक बार फिर से नो बॉल के रूप में गेंद फेंकी, जहां अब ऋषभ पंत ने फ्री हिट के रूप में छक्का लगाकर मुकाबले को खत्म कर दिया। टीम इंडिया ने इस मैच को एक ओवर रहते ही सात विकेट से जीत लिया।